नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि डेफकोरट टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, डेफकोरट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और डेफकोरट टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफे को कैसे कम किया जा सकता है, और डेफकोरट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, डेफकोरट टैबलेट एक स्टेरोइड दवा है, जिसका उप्योग एलर्जी, बहुत प्रकार के तवचा रोगों में, जैसे डर्मेटाइटिस, एक्जिमा, सोरा और तवचा पर खुजली होने पर आधी कंडिशन्स में देफकोरट टैबलेट का उप्योग किया जाता है, इसके अलावा नजला होने पर, अस्थमा होने पर, रूमेटोड अर्थराइटिस और ऑस्टियो आर्थराइटिस होने पर भी देफकोरट टैबलेट का उप्योग होता है देफकोरट टाबलेट एक mg, 6 mg, 12 mg, 18 mg, 24 mg और 30 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की देफकोरट टाबलेट की वज़ह से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर आप डेफकोरट टाबलेट का सेवन लंबे समय तक या ज्यादा डोज में करते हैं तो डेफकोरट टाबलेट की वज़ह से साइड इफेक्स होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है अगर आपका डॉक्तर आपको डेफकोरट टाबलेट को केवल एक या दो ताह के लिए लेने की सलाह देता है, तो साइड इफेक्स होने का रिस्क भी कम ही होता है, देफकोरट टैबलेट की वजह से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्ध, पेट में बेचैनी, घबराहट और स्वभाव चिड़ चिड़ा हो सकता है, वर डिप्रेशन भी ह हो सकता है, इसके अलावा डेफकोरट टैबलेट की वजह से चक्कर आना, शरीर में ठकान होना, भूब का बढ़ना, वजन का बढ़ना वनींद ना आने की समस्या भी हो सकती है, कुछ व्यक्तियों में डेफकोरट टैबलेट की वजह से हाथों वो पैरों में सूजन भी हो स और मासपेशियों में दर्ध हो सकता है। लंबे समय तक देफकोरट टैबलेट को लेने से शरीर की इम्मुनिटी कमजोर हो जाती है। शरीर की इम्मुनिटी कमजोर होने की वज़से कोई भी इंफेक्शन या कोई भी बीमारी आपको आसानी से बीमार कर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को कोई infection पहले से ही है, तो देफकोरट टैबलेट उस infection को ज्यादा गंभीर बना सकती है। लंबे समय तक देफकोरट टैबलेट का सेवन करने की वज़ा से osteoporosis हो सकता है। Osteoporosis एक हड्यों का रोग है, जिसमें शरीर की हड्यां बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है। और हलके से pressure या गिरने की वज़ा से भी हड्यों में fracture हो सकता है। देफकोरट टैबलेट की वज़ा से blood sugar level अधिक हो सकता है। और diabetes होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। देफकोरट टैबलेट की वज़ा से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है। और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है। और त्वचा पतली होने की वज़ा से तवचा में दरारे पड़ सकती है। Defcorate tablet की वज़ा से blood pressure अधिक हो सकता है और शरीर में sodium का level अधिक हो सकता है और potassium का level कम हो सकता है Defcorate tablet की वज़ा से गर्दन, चहरे, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से fat का जमाव हो सकता है जिसकी वज़ा से चहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है देफकोरट कैबलेट को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है देफकोरट टैबलेट की वजह से शरीर पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म में भी बदलाव हो सकता है अब हम डिसकस करेंगे की देफकोरट टैबलेट को कैसे लेन रेक्मेंडेड होता है, देफकोरट टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, देफकोरट टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलद-अलग हो सकती है इसलिए डॉक्टर की सला के बिना डेफकोरट टैबलेट को लेना शुरू नहीं करना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की डेफकोरट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए TB होने पर, Diabetes होने पर, Viral या Fungal Infection होने पर, Thyroid की बीमारी होने पर, पेट में अलसर होने पर, Kidney या Liver की कोई गमभीर बीमारी होने पर, Osceoporosis होने पर और Myasthenia Gravis होने पर आधी कंडिशन्स में डेफकोरट टैबलेट को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना डेफकोरट टैबलेट को नहीं लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि डेफकोरट टैबलेट की वज़ह से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है देफ कोरट टैबलेट की वज़ा से हड्डिया कमजोर हो सकती है इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खादय पदार्थो जैसे दूद और कच्ची हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन अधिक करना चाहिए या आप कैल्शियम और विटामिन दी के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं इसके अलावा कच्चे फलों, सब्जियों व सलाद का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए और हर रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं देफकोरट टैबलेट को ले सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए देफकोरट टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डेफकोरट टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डेफकोरट टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।